हर हर महादेव। मित्रों, मैं आपका ज्योतिष मित्र आचार्य शैलेश तिवारी आज आपके सामने विशेष रूप से ज्योतिष और अंक इन दोनों की चर्चा करने आया हूं। अंकों के माध्यम से और ज्योतिष विद्या के माध्यम से मैं आपको बताने आया हूं कि कौन एशिया कप में पाकिस्तान और इंडिया के मैच में विजयी होगा। आइए तो हम चर्चा करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि यह मैच कब होने वाला है। मित्रों, यह मैच जो है वह 2 सितंबर 2023 को श्रीलंका में खेला जाएगा। कैंडी कैंडी एक शहर है, वहाँ पर यह मैच खेला जाएगा और जब समय प्रारंभ होगा सात बजकर तीस मिनट मॉर्निंग। इस समय की अगर हम कुंडली बनाते हैं तो इस प्रकार की कुंडली कन्या, विशेष रूप से कन्या लग्न की कुंडली बनती है और कन्या लग्न में लग्न में मंगल बैठे हैं मित्रों, दूसरे भाव में केतु बैठे हैं, षष्ठम में शनि बैठे हैं और सप्तम हाउस में चंद्रमा बैठे हैं, अष्टम हाउस में राहु और बृहस्पति बैठे हुए हैं और एकादश भाव में शुक्र बैठे हुए हैं, द्वादश भाव में सूर्य और बुध बैठे हैं। तो मित्रों, आइए अब हम आपको विस्तृत रूप से जानकारी देते हैं कि मैच में क्या होने वाला है। श्रीलंका में भारत और पाकिस्तान के बीच एशिया कप मैच, क्रिकेट का मैच खेला जा रहा है और इस मैच में विशेष रूप से भारत का प्रतिनिधित्व जो है वह रोहित शर्मा करेंगे, जबकि पाकिस्तान का प्रतिनिधित्व जो है वह बाबर आजम करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं रोहित शर्मा की। रोहित शर्मा जिनका जो अंक ज्योतिष के आधार पर हम निकालते हैं तो इनका आठ अंक आता है। Rohit, R O H I T, Rohit, Rohit का अंक जो आता है वह एक आता है और शर्मा का अंक सात आता है। अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो कुल अंक जो है वह आठ अंक आता है। आठ अंक के स्वामी शनिदेव हैं। तो आइए अब हम विस्तार से चर्चा करेंगे कि यह मैच में क्या होने वाला है। बाबर आजम की बात करें तो बाबर आजम जिसकी कुंडली अगर हम नाम से नामांक निकालते हैं तो आठ तीन ग्यारह यानी दो अंक आता है, जिसका स्वामी चंद्रमा है। मित्रों, विराट कोहली की बात करते हैं। विराट कोहली जिनका अंक का योग पांच आता है, जिसके स्वामी बुध हैं। अब मित्रों आइए हम ज्योतिष पर विशेष रूप से चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम भारत की कुंडली की बात करेंगे। भारत की कुंडली वृषभ लग्न की कुंडली है और कर्क राशि की कुंडली है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ। और मित्रों, गुरु जो है वह षष्ठम हाउस में है। भाग्य स्थान का स्वामी जो है वह शनि है। यानी हम कह सकते हैं कि भाग्य स्थान नौ नवमेश जो होता है वह खेल में विशेष सफलता दिलाता है। मंगल को ही खेलों का ग्रह माना जाता है। यदि मंगल शनि से पांचवें या नौवें भाव में बली होकर बैठा हो तो खेल स्पोर्ट्स में विशेष सफलता मिलती है। इसके साथ साथ षष्ठेश का षष्ठ भाव में बैठना एक खिलाड़ी के लिए विशेष सहायक होता है। और पराक्रम भाव का पराक्रमेश जो है वह मंगल बली होकर दशम भाव में विशेष खेल से सफलता देता है। और मंगल से संबंध होने के कारण कोई भी प्लेयर, कोई भी खिलाड़ी तभी सफल होता है जब उसकी कुंडली में मंगल बहुत ताकतवर होता है। मित्रों, उसके साथ ही साथ सूर्य का बलि भी होना जरूरी है। सूर्य जो है वह यश देता है। तो आइए मित्रों, अब हम बात करते हैं जो प्रातःकाल साढ़े सात बजे का जो कुंडली है वह कन्या लग्न की कुंडली है। लग्न में मंगल बैठे हुए हैं, सप्तम में चंद्रमा बैठे हुए हैं और भाग्य पर जो दृष्टि है वह शुक्र की है। अब हम बात करते हैं india की कुंडली, तो भाग्य की दृष्टि, भाग्य के स्वामी है शनि और शनि और शुक्र आपस में अति मित्र हैं। और हम बात करते हैं 14 अगस्त को जो पाकिस्तान की कुंडली है वह मेष लग्न की कुंडली है और भाग्य स्थान का स्वामी उनके बृहस्पति हैं। तो मित्रों, अब हम बात करते हैं विशेष रूप से, अब हम india का जो अंक है वह 3 अंक है, पाकिस्तान का 7 अंक है और मैच जो हो रहा है वह 2 सितंबर 2023 को हो रहा है। आइए हम विस्तृत रूप से बताते हैं। 2 सितंबर का जो योग आता है वह 9 अंक आता है, जिसके स्वामी जो है वह मंगल हैं। मित्रों, तो अब हम विशेष रूप से यह हम बताने जा रहे हैं आपको कि मंगल और चंद्रमा का युति होना, चंद्रमा और बृहस्पति का युति होना, बृहस्पति और चंद्रमा गज केसरी राजयोग देता है। जबकि हम अगर हम बात करते हैं, हमारे दो प्लेयर की बात करते हैं, विशेष रूप से रोहित शर्मा जी की बात करते हैं। इनका 29 अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को जन्म हुआ है, दोपहर 12 बजे नागपुर में जन्म हुआ है। और इनकी जो कुंडली है वह कर्क लग्न की कुंडली है, जिसके राशि जो स्वामी हैं वह मेष राशि है। मेष राशि के स्वामी मंगल है, यानी मंगल बहुत अच्छे पोजीशंस में हैं, मंगल बहुत सफलता देने वाले हैं। और रोहित शर्मा की कुंडली का योग जो आता है उसमें अंकों का खेल देखते हैं तो टोटल अंक 4 आता है। अब मित्रों हम बात करते हैं 29 तारीख को इनका रोहित शर्मा का जन्म है। रोहित शर्मा के जन्म का जो अंक है वह 2 है। कल जो मैच होने वाला है उसका भी अंक 2 है। अब हम बात करते हैं मित्रों, अगर हम india की बात करते हैं, जिसका जो अंक ज्योतिष पर बात करते हैं, जिसका स्वामी ग्रह बृहस्पति है, और कल का जो अंक आ रहा है वह क्या आ रहा है, वह दो, जिसका स्वामी चंद्रमा और चंद्रमा बृहस्पति का युति जो है वह गज केसरी राजयोग देता है। जबकि पाकिस्तान का अंक सात है, चंद्रमा का निगेटिव गुण होता है, निगेटिव और प्लस और माइनस माइनस हो जाता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान निश्चित तौर पर इस मैच को लूज करेगा और मिनिमम सात विकेट से पाकिस्तान हारेगा और भारत की पूरी तरह से विजय प्राप्त होगी। रोहित शर्मा, विराट कोहली विशेष रूप से सफलता दिलाएंगे। और हम बात करते हैं बाबर आजम का। बाबर आजम भी अच्छा खेलेंगे, उनको खेल अच्छा होगा क्योंकि उनका भी अंक बहुत अच्छा मैच कर रहा है कल के दिन से। लेकिन मित्रों, बाबर आजम पूरी तरह से सफलता को प्राप्त नहीं करेंगे और अंततः उन्हें हार का सामना करना पड़ेगा और भारत कल जो है वह विजयी प्राप्त होगा। मैं आचार्य शैलेश तिवारी, ज्योतिष गुरु, वैदिक तंत्र गुरु, मैं भविष्यवाणी करता हूं कि 2 सितंबर 2023 को जो श्रीलंका में विशेष रूप से एशिया कप क्रिकेट होने जा रहा है, उसमें भारत को शत प्रतिशत सफलता की प्राप्ति होगी। और मैं मां त्रिपुर सुंदरी राजराजेश्वरी से भी प्रार्थना करता हूं कि भारतवर्ष को सफलता प्राप्त हो। अभी जो भारत का समय है, इसमें साइंस में, खेल में और विशेष रूप से मेडिसिन में विशेष सफलता की प्राप्ति होगी, इसमें तनिक भी संशय नहीं है। भारत माता की जय।